राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो हमने शिव भोले का धागा भादो मास में बांधा था, वो किस दिन खोलना है। शिव भोले का धागा जो हमने भादो मास में बांधा था, वो अगहन मास में, मार्गशीर्ष मास में अमावस्या के बाद जो पहला चांदना सोमवार आता है, उस दिन खोलते हैं। और मार्गशीर्ष मास की अमावस्या 12 दिसंबर को है, इसलिए 18 दिसंबर को चांदना सोमवार पड़ रहा है और 25 दिसंबर को भी पड़ रहा है। इसलिए इन दोनों दिन ही हम धागा खोल सकते हैं, क्योंकि ये दोनों सोमवार ही चांदने हैं और मार्गशीर्ष की अमावस्या के बाद ही पड़ रहे हैं। शिव भगवान सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं और जो भी ये धागा बांधते हैं उनके घर में संतान, अन्न, धन, संपदा किसी चीज़ की भी कमी नहीं रहती। और शिव भोले का धागा जो है वो भादों मास में बांधा जाता है और ये चांदनी सोमवार को ही बांधा जाता है और चांदनी सोमवार को ही खोला जाता है। और ये धागा अब 12 दिसंबर के बाद चांदनी सोमवार को 18 दिसंबर और 25 दिसंबर को खोलना है। और इन दोनों वारों में से जो भी दिन सुगमता से हम पुगा सकते हैं, उस दिन ये धागा खोल सकते हैं। और इस दिन व्रत रखा जाता है और चरी के आटे की जो पंजीरी बनाकर भगवान को भोग लगाया जाता है और चढ़ाया भी जाता है। और फिर मंदिर जाकर चरी के आटे की जो हमने पंजीरी बनाई है वो और आटा और गुड़ और ये धागा जाकर शिवलिंग पे रखना होता है और भगवान से प्रार्थना करनी होती है कि आप हमारे घर की रक्षा करें, परिवार की रक्षा करें। तो भगवान शिव हमारे परिवार की रक्षा करते हैं और हमें सुख समृद्धि देते हैं और संतान और संपदा की रक्षा करते हैं। आशा है कि ये मेरा वीडियो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। अगर आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। जय माता दी।